फौजी बहू को दिया सगी बहन ने धोखा।
साथियों, हमारी महान फौजी ऑफिसर पूजा की चार दिन बाद शादी है।
क्या बात है पूजा, कॉन्ग्रेचुलेशंस। पूजा नाम की गोरी खूबसूरत फौजी लड़की बॉर्डर पर अपने साथियों के साथ खड़ी थी और सब पूजा को शादी की बधाइयां दे रहे थे। केवल बधाई से काम नहीं चलेगा, आप सबको भी मेरी शादी में आना है। बिल्कुल, हम सब आएंगे तुम्हारी शादी में पूजा। थोड़े समय बाद पूजा अपने टेंट में आती है और अपना सामान बैग में भरने लगती है। महीनों बाद मैं अपने परिवार से मिलूंगी। तभी अगले दिन पूजा उड़ानपुर गांव में अपने घर चली आती है। वहां पूजा के घर में उसके माता पिता मीनाक्षी, मनदीप और पूजा की छोटी बहन दीक्षा थी। मेरी बच्ची तू आ गई। तभी मीनाक्षी और मनदीप दोनों रोने लगते हैं। माँ, पिताजी, क्या हुआ? बिटिया तू आई भी तो है तो हमसे दूर जाने के लिए। जब से तू फौजी बनी है तब से हमने एक महीना भी तेरे साथ नहीं बिताया और अब तेरी शादी होने जा रही है। अब तो तू हमेशा के लिए हमसे दूर चली जाएगी। अरे भाई, आज इतना खुशियों भरा दिन है और आप लोग ऐसे आंसू बहा रहे हो। तभी सभी पूजा के साथ काफी एंजॉय करने लगते हैं। देखते ही देखते चार दिन बीत जाते हैं और पूजा की शादी एक नीलेश नाम के अमीर लड़के से हो जाती है। नीलेश उसी गांव में अपने बड़े से घर में रहता है। शादी की पहली रात पूजा अपने ससुराल में थी। उसके ससुराल में उसके सास ससुर हेमांगी, प्रदीप और उसकी नंद अर्पिता थी। नीलेश उसी गांव की कंपनी में नौकरी करता है। तभी पूजा के ससुराल में सुमित, ऋतु और बाकी पूजा के फौजी साथी आते हैं।
सॉरी यार पूजा, हम तेरी शादी में नहीं आ पाए। क्या करें, सर छुट्टी नहीं दे रहे थे।
तभी पूजा अपने ससुराल वालों का अपने फौजी साथियों से परिचय करवाती है और उनके साथ बातें करने में लग जाती है। रात के करीब बारह बजने को आए थे। अर्पिता, हेमांगी और प्रदीप तीनों अपने अपने कमरे में जाकर सो चुके थे। नीलेश सामने सोफे पर बैठा था।
यार ये लोग कब जाएंगे यहां से?
नीलेश जी, आप जाकर आराम कीजिए, मैं थोड़ी देर में आती हूँ। नीलेश अपने कमरे में चला जाता है। थोड़े समय बाद पूजा के सारे फौजी साथी वहां से चले जाते हैं। बस सुमित अकेला पूजा के पास बैठा था।
ये सरदर्द ने भी ना अलग परेशान करके रखा हुआ है।
रुको, मैं तुम्हारे लिए चाय बना देती हूँ।
अरे नहीं नहीं पूजा, तुम तकलीफ मत करो, मैं घर जाकर पी लूंगा चाय।
तुम कब घर जाओगे सुमित? रुको, मैं बना देती हूँ चाय। तभी पूजा दुल्हन के अवतार में अपने ससुराल की रसोई में जाने लगती है। उसके पीछे सुमित भी जाने लगता है। तभी नीलेश अपने कमरे से बाहर आता है और वो दोनों को रसोई में जाता देख लेता है। सुमित, हम रसोई का दरवाजा बंद कर देते ताकि बर्तन की आवाज से किसी की नींद ना खराब हो। पूजा रसोई का दरवाजा बंद कर देती है और अंदर सुमित के साथ बातें करके चाय बनाने लगती है।
ये पूजा और सुमित अकेले क्यों हैं? बाकी सब कहाँ गए? और ये दोनों रसोई में दरवाज़ा बंद करके क्या कर रहे हैं? कहीं पूजा और सुमित के बीच कोई चक्कर तो नहीं चल रहा है ना?
अब ये सब देखकर नीलेश के मन में कुछ और ही बात आ रही थी। करीब आधे घंटे बाद सुमित और पूजा रसोई से बाहर आते हैं। उन्हें देखकर नीलेश छुप जाता है। अब तो तुम खुश हो ना? अब तो तुम्हें कोई तकलीफ़ नहीं है ना?
<laughs> नहीं, अब कोई तकलीफ़ नहीं है। अब मज़े की नींद आएगी मुझे।
सुमित पूजा सरदर्द की तकलीफ़ की बात कर रहे थे।
शादी मुझसे की पूजा ने और रंगरेलियाँ इस सुमित के साथ मना रही है।
नीलेश को लग रहा था सुमित और पूजा के बीच कोई चक्कर है। तभी वो अपने कमरे में जाकर बेड पर लेट जाता है और सोने का नाटक करता है। थोड़े समय बाद पूजा नीलेश के कमरे में आती है। नीलेश जी नीलेश जी, नीलेश जानबूझकर सोने का नाटक कर रहा था। ये तो सो गए। माफ़ करना नीलेश जी, मेरे दोस्तों के चक्कर में आपको आज इतनी तकलीफ़ हुई। तभी पूजा नीलेश के पास बेड पर सो जाती है।
अब तो पक्का मुझे यकीन हो चुका है कि पूजा और सुमित के बीच ज़रूर कोई चक्कर चल रहा है। पति को उठाना भी ज़रूरी नहीं समझा पूजा ने।
जब किसी इंसान के दिमाग में शक घर कर जाता है ना तो उस शक की बीमारी का इलाज किसी भी डॉक्टर के पास नहीं होता। अब यहाँ नीलेश के मन में भी अपनी नई नवेली दुल्हन पूजा के प्रति शक पैदा हो चुका था। अगले दिन सवेरे नीलेश पूजा दोनों नींद से जागते हैं। नीलेश जी, आप चाय नाश्ते में क्या लोगे? नीलेश बिना कुछ कहे बाथरूम में चला जाता है। अरे, इन्हें क्या हुआ? तभी पूजा फ्रेश होकर बाहर आती है। दोपहर का समय सब घर में साथ बैठे बातें कर रहे थे, तभी पूजा के मोबाइल पर सुमित का कॉल आता है। हाँ सुमित, बोलो।
पूजा, बॉर्डर पर दूसरी सरहद से फायरिंग शुरू हो चुकी है। सर ने तुरंत तुम्हें ड्यूटी पर आने के लिए कहा है। तुम जल्दी चली आओ पूजा।
सुमित कॉल कट कर देता है। मुझे बॉर्डर पर जाना होगा, वहाँ दूसरी सरहद से फायरिंग शुरू हो गई है। अरे बहू, कल तो तेरी शादी हुई है और आज तू बॉर्डर पर जाने की बात कर रही है। माफ़ करना माँ जी, पर मुझे जाना होगा, ड्यूटी भी बहुत ज़रूरी है। ये सुनकर नीलेश गुस्से में उठकर अपने कमरे में चला जाता है। मैं कुछ दिनों में आ जाऊँगी, उसके बाद मैं इसी गाँव में ऑफिसर पुलिस की ड्यूटी लाइन ज्वाइन कर लूँगी। मैं तब तक अपनी बहन दीक्षा को यहाँ बुला लेती हूँ, वो आप सबकी सहायता कर देगी। तभी पूजा अपने कमरे में आती है। नीलेश जी, नीलेश खामोश खड़ा था। मुझे माफ़ कर दीजिए नीलेश जी, मैं आपका दर्द समझ सकती हूँ, पर कुछ ही दिनों की बात है, फिर हम हमेशा साथ रहेंगे। नीलेश गुस्से में बाहर चला जाता है। मुझे माफ़ कर दीजिए नीलेश जी, पर इस देश की फौजी नागरिक होने के नाते मेरा कर्तव्य बनता है कि मैं अपने देशवासियों की रक्षा करूँ। पूजा कुछ दिनों के लिए बॉर्डर पर जाना चाहती थी, उसके बाद वो अपने इस गाँव में पुलिस अफसर का ओहदा लेकर हमेशा के लिए अपने परिवार के पास आना चाहती थी। तभी पूजा सामान लेकर बॉर्डर पर चली जाती है। तभी अगले दिन दीक्षा पूजा के ससुराल में काम करने चली आती है। रात का समय दीक्षा नीलेश के कमरे में खाना लेकर आती है।
दीक्षा, आज मैं तुम्हें एक बात बताना चाहता हूँ।
कौन सी बात जीजू?
तुम्हारी बहन पूजा का एक फौजी लड़के सुमित से चक्कर चल रहा है। तुम्हें पता है, इस बार बॉर्डर पर कोई जंग नहीं छिड़ी। सुमित ने ही पूजा को जानबूझकर बुलाया है।
ये क्या बोल रहे हैं आप जीजू? तभी नीलेश दीक्षा को शादी की पहली रात की सारी घटना के बारे में बताता है।
अब तुम ही बताओ दीक्षा, शादी की पहली ही रात पति को छोड़कर पूजा रसोई में सुमित के साथ क्या कर रही थी?
नीलेश की बातें सुनकर दीक्षा को भी अपनी बहन पर शक होने लगता है। हो भी सकता है जीजू, क्योंकि दीदी जब भी घर आती है तो वो हमेशा सुमित नाम के लड़के से ही बात करती रहती थी। इतना अच्छा घर है ये, आप इतने अच्छे इंसान हो और दीदी को इस बात की फिक्र ही नहीं है। दीक्षा नीलेश को समझाने लगती है। बहरहाल कुछ दिन यूं ही बीत जाते हैं। दीक्षा एक पत्नी की तरह नीलेश का ख्याल रख रही थी और इधर पूजा बॉर्डर पर इतनी व्यस्त थी कि उसे नीलेश को कॉल करने का समय ही नहीं मिल पा रहा था। अब दीक्षा को अपने प्रति ऐसी लगन और अपनापन देखकर नीलेश को एक दिन दीक्षा से प्यार हो जाता है और वो एक रात अपने कमरे में दीक्षा से अपने प्यार का इजहार कर देता है। ये क्या बोल रहे हो आप जीजू?
हाँ दीक्षा, मैं तुमसे प्यार करने लगा हूं। तुम मेरी अपनी भी नहीं हो, फिर भी तुम मेरा कितना ख्याल रख रही हो। और एक तुम्हारी बहन है जो मेरी अपनी है, फिर भी उसे मेरी परवाह ही नहीं है। मुझसे शादी करोगी दीक्षा? मैं जीवन भर तुम्हें खुश रखूंगा।
पसंद तो मैं भी करती हूँ नीलेश जी को, ये इतने अच्छे इंसान हैं और दीदी को इनकी परवाह ही नहीं है। तभी दीक्षा नीलेश को हाँ कह देती है। उसके बाद अगले ही दिन दोनों शादी कर लेते हैं। दोनों को शादी के अवतार में देखकर सब दंग रह जाते हैं। नीलेश, तूने अपनी साली से ही शादी कर ली?
तो क्या करता मां, जीवन भर बैठकर उस पूजा का इंतजार करते रहता जो वहां उस सुमित के साथ रंगरेलियां मना रही है।
तभी नीलेश सबको सारी बात बताता है। पूजा बहू ऐसी निकलेगी, ये तो हमने सपने में भी नहीं सोचा था। नीलेश की बात सुनकर सब पूजा को गलत समझ रहे थे। उसके बाद सब दीक्षा को अपना लेते हैं। कुछ दिनों बाद पूजा अपने गांव आती है। वो सड़क से घर की ओर जा रही थी। चलो अब मेरी ड्यूटी हमेशा के लिए इसी गांव में रहेगी, अब मैं हमेशा अपने परिवार के साथ रहूंगी। तभी पूजा घर आती है। नीलेश जी, ससुर जी, मैं आ गई। माँ जी।
वहीं रुक जाओ पूजा, इस घर में आने की तुम्हें कोई जरूरत नहीं है।
ये सुनकर पूजा के होश उड़ जाते हैं। क्या हुआ नीलेश जी? तभी नीलेश पूजा को सारी बात बताता है और अपनी और दीक्षा की शादी की बात भी बताता है। खबरदार नीलेश जी, जो मेरे और सुमित के बारे में आपने ऐसी बात कही तो आपको शर्म नहीं आती मुझ पर ऐसा आरोप लगाते हुए? सुमित मेरा भाई है, मैं उसे भाई मानती हूँ और आप हम भाई बहन के रिश्ते को इतना घिनौना नाम दे रहे हो।
आंखों का देखा कभी झूठ नहीं होता पूजा। मैंने खुद तुम्हें और सुमित को रसोई में जाते देखा था, शादी की पहली ही रात, मेरी पत्नी किसी और के साथ।
बस नीलेश जी, अब एक शब्द नहीं। उस रात मैं सुमित के लिए रसोई में चाय बना रही थी। दीदी मेहमानों के लिए चाय बनाने के लिए खुद मेहमान को रसोई में नहीं ले जाते। आप ये बहानेबाजी मत कीजिए, मुझे तो आपको अपनी बहन कहने में भी शर्म आ रही है। तभी सब पूजा को बातें सुनाने लगते हैं।
मुझे अंदाजा भी नहीं था कि मेरे अपने मेरे बारे में ऐसी सोच रखेंगे। जब मैं आप सबकी नजरों में इतनी बुरी बन ही चुकी हूँ तो अब मेरा यहाँ रहकर भी कोई फायदा नहीं है। पर मैं एक बात कहना चाहती हूँ, मैंने कोई गलत काम नहीं किया है। इतना कहकर पूजा वहां से चली जाती है और बॉर्डर पर रहकर अपना सारा जीवन देश की रक्षा की कोशिश में लगा देती है। दोस्तों, शक एक ऐसी बीमारी है जो रिश्ते को पूरा बर्बाद करके रख देती है। कभी कभी आंखों देखा भी इंसान का झूठ हो जाता है। उम्मीद करते हैं आपको ये कहानी पसंद आई होगी। तो मिलते हैं ऐसी अगली नई मजेदार कहानी के साथ। तब तक खुश रहें, मस्त रहें और हमेशा अपनों की बात को समझते रहिए।